1973 में इंदिरा गांधी ने न्यायमूर्ति ए एन रे को भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में बैठा दिया। वो भी तब जब उनसे वरिष्ठ न्यायाधीशों की लिस्ट जैसे न्यायमूर्ति जे एम शेलात, के एस हेगड़े और ए एन ग्रोवर सामने थी। अंततः हुआ यह कि नाराजगी के रूप में इन तीनों न्यायाधीशों ने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद कांग्रेस ने पार्लियामेंट में जवाब दिया, यह सरकार का काम है कि किसे मुख्य न्यायाधीश रखे और किसको नहीं और हम उसी को बिठाएंगे जो हमारी विचारधारा के पास हो। और आज वही लोग न्यायाधीशों की आज़ादी की बात करते हैं। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। 1975 में न्यायाधीश जगमोहन सिन्हा को एक फैसला सुनाना था। फैसला था राजनारायण बनाम इंदिरा गांधी के चुनावी भ्रष्टाचार के मामले का। उनको फोन आता है जिसमें कहा जाता है, अगर तुमने इंदिरा गांधी के खिलाफ फैसला सुनाया तो अपनी पत्नी से कह देना इस साल करवा चौथ का व्रत न रखे, जिसका न्यायमूर्ति सिन्हा ने आराम से जवाब देते हुए कहा, किस्मत से मेरी पत्नी का देहांत दो महीने पहले ही हो चुका है। इसके बाद न्यायमूर्ति सिन्हा ने एक ऐतिहासिक निर्णय दिया जो आज भी मिसाल के रूप में जाना जाता है। इसने कांग्रेस सरकार की चूलें हिला दी और इसी से बचने के लिए इंदिरा गांधी और कांग्रेस द्वारा इमरजेंसी जनता पर थोप दी गई। देश को नहीं, इंदिरा गांधी को बचाना था। 1976 में ए एन रे ने इंदिरा गांधी द्वारा खुद पर किए गए एहसान का बदला चुकाया। शिवकांत शुक्ला बनाम एडीएम जबलपुर के केस में उनके द्वारा बैठाई गई पीठ ने उनके सभी मौलिक अधिकारों को खत्म कर दिया। उस पूरी पीठ में मात्र एक बहादुर न्यायाधीश थे जिनका नाम था न्यायमूर्ति एच आर खन्ना, जिन्होंने आप में साथी मुख्य न्यायाधीश को कहा कि क्या आप खुद को आईने में आंख मिलाकर देख सकते हैं। इस पीठ में न्यायाधीश A N Ray, H R Khanna, M H Beg, Y V Chandrachud और पी एन भगवती शामिल थे। यह सब मुख्य न्यायाधीशों की लिस्ट में आए सिर्फ एक न्यायाधीश को छोड़ के जिनका नाम था न्यायाधीश एच आर खन्ना जी। खन्ना जी को इंदिरा गांधी की सरकार ने दंडित किया और अनुभव तथा वरिष्ठता में उनसे नीचे बैठे न्यायाधीश एम एच बेग को देश का मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया। यह था भारत के लोकतंत्र का हाल कांग्रेस के राज में। यही न्यायाधीश एम एच बेग रिटायरमेंट के बाद नेशनल हेराल्ड के डायरेक्टर बना दिए गए। यह नेशनल हेराल्ड अखबार वही अखबार है जिसके घोटाले में आज सोनिया गांधी और राहुल गांधी जमानत पर छूटे हुए हैं।
यह पूरी तरह से कांग्रेस का अखबार था और एक प्रकार से कांग्रेस के मुखपत्र की तरह काम करता था। आश्चर्यजनक रूप से न्यायाधीश बेग ने अपॉइंटमेंट स्वीकार कर लिया। राहुल गांधी का संविधान को खतरा वाले सवाल पर उनके मुंह पर यह जानकारियां मारी जानी चाहिए और उनसे पूछना चाहिए कि क्या इस प्रकार से ही बचाना चाहते हो लोकतंत्र को। बात यहीं खत्म नहीं हुई, बल्कि 1980 में इंदिरा गांधी सरकार में वापस आई और इसी एम एच बेग को अल्पसंख्यक कमीशन का चेयरमैन नियुक्त कर दिया गया। वह इस पद पर 1988 तक रहे और उनको पद्म विभूषण से राजीव गांधी की सरकार द्वारा सम्मानित भी किया गया था। उन्नीस सौ बासठ में न्यायाधीश बहरुल इस्लाम का एक और नया केस सामने आया जो आपको जानना अति आवश्यक है। श्रीमान इस्लाम कांग्रेस के राज्यसभा के एमपी थे उन्नीस सौ बासठ के दौरान ही और उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था, हार गए थे। वो दोबारा उन्नीस सौ अड़सठ में राज्यसभा के एमपी बनाए गए, कांग्रेस की ही तरफ से। सीधी सी बात है। उन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर में राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया और उनको गुवाहाटी हाई कोर्ट का न्यायाधीश बना दिया गया। उन्नीस सौ अस्सी में वो सेवानिवृत्त हो गए। परंतु जब इंदिरा गांधी 1980 में दोबारा वापस आई तो इन्हीं श्रीमान इस्लाम को न्यायाधीश बहरुल इस्लाम की उपाधि वापस दी गई और सीधे सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बना दिया गया। गुवाहाटी हाई कोर्ट से सेवानिवृत्त होने के नौ महीने बाद का यह मामला है भाई साहब। इंदिरा गांधी पूरी तरह से यह चाहती थी कि सभी न्यायालयों पर उनका कंट्रोल हो। उस समय इमरजेंसी के दौरान इंदिरा गांधी और कांग्रेस पर लगे आरोपों की सुनवाई विभिन्न न्यायालयों में हो रही थी। वो इंदिरा गांधी के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हुए और साफ तौर पर कांग्रेस के लिए भी। न्यायाधीश इस्लाम ने एक महीने बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया और फिर एक बार असम के बारपेटा से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े। लोकतंत्र का इससे बड़ा मजाक क्या होगा। जिस चुनाव में वो खड़े होने वाले थे उस साल चुनाव नहीं हो पाए अतः उनको एक बार फिर से कांग्रेस की तरफ से राज्यसभा का एमपी बना दिया गया। लोकतंत्र के लिए जिस प्रकार से कांग्रेस आज झूठी छाती पीट रही है, उसी ने लोकतंत्र का गला सबसे ज्यादा बार घोंटा है। एक हालिया किताब में भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एन रे को लेकर चौंकाने वाले खुलासे किए गए हैं।
किताब में लिखा गया है कि 1973 में देश का सर्वोच्च न्यायिक पद स्वीकार करने के लिए जस्टिस रे को केवल दो घंटे का समय दिया गया था। बता दें कि उनकी नियुक्ति के कारण सर्वोच्च न्यायालय के तीन जजों की वरिष्ठता से समझौता किया गया था। जस्टिस अजीत नाथ रे ने कहा कि यदि उस पद को मैं स्वीकार नहीं करता तो उसे किसी और को पेश किया जाता। मैं उसके लिए लालायित नहीं था। यह बात उन्होंने सुप्रीम व्हिस्पर्स नामक किताब में कही है। इस किताब का लेखन पूर्व मुख्य न्यायाधीश वाईवी चंद्रचूड़ के पोते अभिनव चंद्रचूड़ ने किया है। हालांकि दो घंटे में मुख्य न्यायाधीश का पद स्वीकार करने के जस्टिस रे के बयान को तत्कालीन समय के कुछ वरिष्ठ जजों ने चुनौती दी है। किताब में उन्होंने कहा कि जस्टिस रे की नियुक्ति के बारे में उन्हें बहुत पहले से पता था। बता दें कि साल 2010 में जस्टिस रे की मृत्यु हो गई थी। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट के छियासठ जजों के कई अन्य दावों और प्रतिदावों का किताब में जिक्र है। ये सभी दावे अमेरिकी शोधार्थी जॉर्ज एच गैडबोइस जूनियर के साथ 1980 के दशक में एक साक्षात्कार में किए गए थे। हार से बौखला इंदिरा गांधी ने तोड़ी थी मर्यादा। जस्टिस रे की नियुक्ति 25 अप्रैल 1973 को की गई थी। इससे एक दिन पहले ही केशवानंद भारती मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दिया था। तेरह जजों की संवैधानिक पीठ को सात से छह से आया फैसला केंद्र और केरल सरकार के खिलाफ था। इस फैसले से यह तय हो गया था कि संविधान का बुनियादी ढांचा नहीं बदला जा सकता है। इसी के बाद तीन वरिष्ठ जजों को दरकिनार करते हुए पहली बार किसी को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया था। आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और काम से काम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें।